हेलो दोस्तों, एक बार फिर मैं आपके सामने हाजिर हूं BTTH की एक और नई वीडियो के साथ में। और दोस्तों ये नॉवेल वीडियो बहुत ही ज़्यादा कमाल की होने वाली है, क्योंकि अब शियाओयान शिनलैन को लेकर आइस रिवर वैली की ओर निकल पड़ा था अपनी फ्रेंड लिटिल फेरी डॉक्टर को बचाने के लिए, इसलिए वीडियो को एंड तक जरूर देखिएगा। सो नॉवेल की शुरुआत में हम देखते हैं शियाओयान और शिनलैन सिटी से बाहर एक माउंटेन पीक पर आ गए थे, जहां पहुंच के शियाओयान शिनलैन से पूछता है कि तुम्हें तो लिटिल फेरी डॉक्टर के साथ में जो कुछ भी हुआ है उसके बारे में सब पता होगा ना। जिस पे शिनलैन कहती है जब मैं लिटिल फेरी डॉक्टर और जियान उस वॉर्म होल के बाहर निकलने के बाद काफी दिन तक ट्रेवल करने के बाद हम पिल रीजन पहुंच गए थे। पिल रीजन पहुंचने के बाद वहां एक शुशुआन गेट नाम का एक फैक्शन था जिसके लोग बहुत ही कमीने थे। वो लोग लिटिल फेरी डॉक्टर के साथ बदतमीजी कर रहे थे, जिस पर लिटिल फेरी डॉक्टर को काफी गुस्सा आ गई थी और उन्होंने शुशुआन गेट के सारे बंदों को मार दिया। लेकिन मुश्किल तब हुई जब शुशुआन गेट का लीडर भी वहां आ गया था, जो डाउजोंग क्लास का एक्सपर्ट था, और उस लीडर से फाइट करते हुए लिटिल फेरी डॉक्टर की जो लेजेंडरी पॉइजनस बॉडी की शील्ड थी वो ब्रेक होने लगी थी। लेकिन आखिर में लिटिल फेरी डॉक्टर ने उस सुशुआन गेट के लीडर को भी मार दिया था। लेकिन इस फाइट में लिटिल फेरी डॉक्टर काफी ज्यादा इंजर्ड हो गई थी और उनकी लेजेंडरी पॉइजनस बॉडी इरप्ट होना स्टार्ट हो गई थी। और तभी किसी को पता चल गया था कि लिटिल फेरी डॉक्टर के पास लेजेंडरी पॉइजनस बॉडी है और ये बात पूरे पिल रीजन में फैल गई और बहुत सारे फैक्शंस लिटिल फेरी डॉक्टर के पीछे पड़ गए, जिसमें से एक फैक्शन है आइस रिवर वैली। मगर आइस रिवर वैली वाले बाकी बंदों से ज्यादा कमीने हैं। वो सिर्फ लिटिल फेरी डॉक्टर की बॉडी को डिस्ट्रॉय नहीं करना चाहते हैं, बल्कि वो तो लिटिल फेरी डॉक्टर के लेजेंडरी पॉइजनस बॉडी को अपने यूज के लिए पकड़ना चाहते हैं, क्योंकि आइस रिवर वैली का तो काम ही यही है, किसी यूनिक बॉडी को कलेक्ट करना। उनके पास एक की मेथड है जिससे वो किसी भी सोल को दूसरे की बॉडी में ट्रांसफर कर लेते हैं और फिर उसकी सोल से उसकी एबिलिटी को चुरा कर उसका यूज करते हैं, जिससे उनकी ताकत बढ़ जाती है। और कुछ दिन पहले ही आइस रिवर वैली ने लिटिल फेरी डॉक्टर के लेजेंडरी पॉइजनस बॉडी को डिस्कवर कर लिया था, जिसके बाद उन लोगों ने लिटिल फेरी डॉक्टर पर अटैक करके लिटिल फेरी डॉक्टर को और भी ज्यादा इंजर्ड कर दिया था। अब शिनलैन रोते हुए कहती है, ब्रदर शियाओयान प्लीज मुझे माफ कर देना, मैं लिटिल फेरी डॉक्टर की कोई भी हेल्प नहीं कर पाई। जिस पर शियाओयान शिनलैन के सर पर हाथ रखते हुए कहता है, इसमें तुम्हारी कोई गलती नहीं है, इसलिए तुम उदास मत हो। तुम बस इतना बताओ, क्या तुम्हें पता है कि लिटिल फेरी डॉक्टर अभी कहाँ है? जिस पर शिनलैन हाँ में सर हिलाते हुए कहती है, मुझे पता है, मैं जानती हूँ। अभी जल्दी में सिस्टर लिटिल फेरी डॉक्टर ने मुझे अपनी करंट लोकेशन भेजी थी। उन्होंने बताया था कि वो फॉरेन गॉड स्टेम में है और उन्हें आइस रिवर वैली के लोगों ने चारों तरफ से घेरा हुआ है। शिनलैन शियाओवैन से पूछती है कि अब उसका आगे का क्या प्लान है, जिसपे शियाओवैन कहता है मुझे तुरंत ही फॉरेन गॉड स्टेम जाना होगा, इसके अलावा हमारे पास कोई और रास्ता नहीं है। जिस पर शिनलैन कहती है मैं भी आपके साथ चलूंगी क्योंकि मैं यहाँ के रास्ते अच्छे से जानती हूँ, इसीलिए मैं लिटिल फेरी डॉक्टर की एग्जैक्ट लोकेशन ढूंढने में आपकी मदद कर सकती हूँ। जिस पर शियाओवैन मान जाता है। तभी उसे जियान का याद आता है, इसीलिए वो शिनलैन से पूछता है कि जियान कहाँ है, क्या उसके बारे में तुम्हें कुछ पता है? जो सुनकर शिनलैन बिल्कुल परेशान हो जाती है। शिनलैन बताती है कि जियान तो तब से मिसिंग है, जब से हम पिल रीजन में आए हैं तब से हमें जियान की कोई भी इंफॉर्मेशन नहीं मिली है। अब ये सुनकर तो शियाओवैन के होश उड़ गए थे, वो बहुत ही ज्यादा परेशान हो गया था। शियाओवैन शिनलैन से पूछता है कि जियान ठीक तो होगी ना, उसे कुछ हुआ तो नहीं है? जिस पर शिनलैन कहती है मुझे ज्यादा तो नहीं पता, लेकिन काफी वक्त पहले मुझे उसका एक मैसेज मिला था जिसमें जियान ने लिखा था कि उसे कुछ सेंस हुआ है, इसीलिए वो अपने घर वापस जा रही है। अब शियाओवैन सोच में पड़ गया था कि जियान का कौन सा घर है। हालांकि जियान का बैकग्राउंड बहुत ही ज्यादा स्ट्रांग है, लेकिन उसका क्लैन कौन सा है और कहां पर है इसके बारे में शियाओवैन को कुछ भी पता नहीं था। लेकिन शियाओवैन पहले लिटिल फेरी डॉक्टर वाले मैटर को सॉल्व करने का डिसाइड करता है, इसीलिए वो शिनलैन को पकड़कर अपने साथ हवा में उड़ाते हुए फॉरेन गॉड स्टेम की ओर निकल पड़ता है। अगले सीन में हम शियाओवैन को शिनलैन के साथ फॉरेन गॉड स्टेम पहुंचा हुआ देखते हैं, जहां शिनलैन शियाओवैन को लेकर एक रास्ते से लिटिल फेरी डॉक्टर को ढूंढने निकल पड़ती है। वहीं हम देखते हैं उस फॉरेन गॉड स्टेम में हर तरफ आइस रिवर वैली के लोग फैले हुए थे। हालांकि वो लोग शियाओवैन को कुछ भी नहीं बोलते क्योंकि वो नहीं जानते थे कि शियाओवैन वहां लिटिल फेरी डॉक्टर को बचाने आया है। उसी फॉरेन गॉड स्टेम में हम लिटिल फेरी डॉक्टर को भी देखते हैं, जिसके सामने आइस रिवर वैली का एक एल्डर था जो लिटिल फेरी डॉक्टर से कह रहा था कि पॉइजन लेडी तुम मेरे साथ आइस रिवर वैली चलो, अगर तुम ऐसा करती हो तो शायद तुम जिंदा बच जाओ, क्योंकि हमारे आइस रिवर वैली की आइस फ्रोजन तुम्हारे बॉडी में जम गई है, जिसका एंटीडोट सिर्फ हमारे पास ही है, और अगर तुम्हें एंटीडोट नहीं मिला तो हमारी ये आइस फ्रोजन तुम्हारी बॉडी की लाइफ फोर्स को जमा देगी, जिससे एक महीने के अंदर अंदर तुम्हारी बहुत ही दर्दनाक मौत होगी। इसीलिए चुपचाप हमारे आइस रिवर वैली चलो, शायद तुम जिंदा बच जाओ। जिस पर लिटिल फेरी डॉक्टर जो कि काफी इंजर्ड थी वो गुस्से में कहती है इससे पहले मेरी लाइफ फोर्स खत्म हो उससे पहले ही मैं अपनी लेजेंडरी पॉइजनस बॉडी को डिस्ट्रॉय कर दूंगी और फिर तुम्हारे आइस रिवर वैली को मुझसे कुछ भी नहीं मिलेगा। जो सुनकर उस एल्डर को भी गुस्सा आ जाती है और वो आइस क्रिस्टल बनाकर लिटिल फेरी डॉक्टर पर अटैक कर देता है, जिस पर लिटिल फेरी डॉक्टर अपनी डाउकी को अनलीज कर देती है, जिससे एक ही झटके में उस एल्डर का अटैक डिस्ट्रॉय हो गया था।
और उसका एक क्रिस्टल उल्टा उसी एल्डर के फेस पर जा लगता है, जिससे उसके फेस पर एक कट लग गया था, जिससे एल्डर भड़कते हुए कहता है, तुम अपनी डाउकी का जितना यूज करो कि उतने ही तेजी से हमारी आइस फ्रोजन वैली की आइस फ्रोजन तुम्हारी बॉडी में फैलेगा। लेकिन लिटिल फेरी डॉक्टर को इससे कोई भी फर्क नहीं पड़ता है। लिटिल फेरी डॉक्टर अपनी पॉइजनस बॉडी को सेल्फ डिस्ट्रक्ट यानी कि खुद को मारने लगती है, मगर तभी वहां आइस रिवर वैली का एक और एल्डर आ जाता है जो कि अपनी नाइन फीट आइस शील्ड का यूज करके लिटिल फेरी डॉक्टर को आइस में फ्रीज कर देता है। और अब वो एल्डर पहले वाले एल्डर से कहता है, एल्डर बुंगवैन तुम तो बहुत ही केयरलेस हो, अगर ये लड़की खुद को सेल्फ डिस्ट्रक्ट कर देगी तो हम आइस रिवर वैली के चीफ को क्या एक्सप्लेनेशन देंगे। जिस पर एल्डर वैन कहता है, मुझे क्या पता कि ये लड़की खुद को सेल्फ डिस्ट्रक्ट कर सकती है। जिसके बाद elder Van little fairy doctor को बुरी तरह इंजर्ड करने के लिए लिटिल फेरी डॉक्टर पर आइस क्रिस्टल से जोरदार अटैक कर देता है, मगर तभी कोई बीच में आकर उस आइस क्रिस्टल को हाथों से पकड़कर डिस्ट्रॉय कर देता है। और ये बंदा कोई और नहीं बल्कि हमारा शियाओयान ही था। शियाओयान गुस्से से कहता है, आइस रिवर वैली तुम्हें अपनी हद पार कर दी है। जिस पर सीनियर एल्डर कहता है, लड़के हम तो इस लड़की को मारकर लाखों लोगों की जान बचा रहे हैं, इससे तुम एहसान समझो। जिस पर शियाओयान कहता है, क्या तुम्हें इससे बेकार कोई और बहाना नहीं मिला? इस लड़की ने हमेशा अपनी पॉइजनस बॉडी को सरप्रेस करके रखा है ताकि किसी को कोई नुकसान ना हो, और तुम इसे मारना चाहते हो, तुम लोग तो बहुत ही घटिया इंसान हो। ये कहते हुए शियाओयान ने उस आइस शील्ड को तोड़कर लिटिल फेरी डॉक्टर को बाहर निकाल लिया था। लिटिल फेरी डॉक्टर शियाओयान को देखकर बहुत खुश हो गई थी और वो फौरन शियाओयान से माफी मांगती है कि शियाओयान को उसे बचाने यहाँ आना पड़ा। लेकिन लिटिल फेरी डॉक्टर को ये भी डर लग रहा था कि शियाओयान उसे यहाँ से बचाकर नहीं ले जा पाएगा, क्योंकि वहां आइस रिवर वैली के तीन एलाइट डाउसोंग क्लास के एक्सपर्ट थे और बहुत सारे डिसिपल्स थे। इसीलिए लिटिल फेरी डॉक्टर शियाओयान को कहती है, शियाओयान फिलहाल तुम यहाँ से चले जाओ, मेरे पास और भी तरीके हैं यहाँ से बचकर निकलने के। शियाओयान लिटिल फेरी डॉक्टर को डांटते हुए कहता है, चुप रहो, मुझे पता है तुम ऐसा क्यों कह रही हो, लेकिन तुम फिक्र मत करो, मैं तुम्हें यहाँ से बचाने आया हूँ और मैं तुम्हें यहाँ से बचाकर ही ले जाऊंगा और कोई भी मुझे रोक नहीं पाएगा। शियाओयान की ऐसी बातें सुनकर सीनियर एल्डर वैन कहता है, तुम किस चीज का इंतजार कर रहे हो, जल्दी से इस लड़की पर अटैक करके इसे पकड़कर अपने साथ ले चलो, क्योंकि अगर ये लड़की हमारे हाथ से निकल गई तो हमें बहुत ही खतरनाक सजा मिलेगी। जिस पर एल्डर वैन अपनी आइस ऑरे को अनलीज करके अपने हाथों पर आइस डाउकी को बाहर निकालकर राउंड ब्लेड बनाता है और फिर उस आइस ब्लेड से लिटिल फेरी डॉक्टर पर अटैक कर देता है। तो शियावैन जिसकी बाहों में लिटिल फेरी डॉक्टर थी, वो फौरन अपने डीमन पपेट को बाहर निकाल लेता है। डीमन पपेट तुरंत ही एल्डर वैन के अटैक को डिस्ट्रॉय कर देता है, जो देखकर दोनों एल्डर्स की फट गई थी। और अब शियावैन अपने डीमन पपेट को उस एल्डर वैन को मारने का ऑर्डर दे देता है। ऑर्डर सुनते ही शियावैन का डीमन पपेट उस एल्डर पर अटैक कर देता है, जिस पर घबराते हुए एल्डर वैन अपने सामने एक आइस शील्ड बैरियर बना लेता है। लेकिन डीमन पपेट उस एल्डर के आइस बैरियर को डिस्ट्रॉय करके एल्डर वैन पर जोरदार अटैक कर देता है, जिससे एल्डर वैन जख्मी होकर पीछे जा गिरता है। और अब उस एल्डर के मुंह से खून आ गया था। एल्डर वैन को समझ आ गया था कि वो इस डीमन पपेट से जीत नहीं सकता है और वो पपेट उसकी चमड़ी छील देगा। इसीलिए एल्डर वैन सीनियर एल्डर से कहता है कि ये लड़का ही इस डीमन पपेट को कंट्रोल कर रहा है, इसीलिए आप इस लड़के को मार दो। लेकिन ये सुनकर तो सीनियर एल्डर भी शॉक हो गए थे कि इस लड़के के पास कमाल की स्किल है। इधर लिटिल फेरी डॉक्टर शियावैन के सामने आकर कहती है, तुम इस सीनियर एल्डर को मुझ पर छोड़ दो, इसे मैं हैंडल करती हूँ। लेकिन शियावैन उसे मना कर देता है क्योंकि लिटिल फेरी डॉक्टर काफी ज्यादा इंजर्ड थी और वो लिटिल फेरी डॉक्टर को रेस्ट करने को कहता है और खुद उस सीनियर एल्डर का दिमाग ठिकाने लगाने जाता है। इधर एल्डर वैन ने लिटिल फेरी डॉक्टर पर अटैक कर दिया था और सीनियर एल्डर अपनी आइस स्पीयर से शियावैन पर हमला कर देता है। तो शियावैन एक स्माइल करते हुए अपने रिंग में से मास्टर टियानहू को बाहर निकाल लेता है। टियानहू की स्पिरिचुअल बॉडी को देखकर तो सीनियर एल्डर की फट गई थी, क्योंकि उसे समझ आ गया था कि ये स्पिरिचुअल बॉडी तो डाओजोंग क्लास के एट्थ स्टार का एक्सपर्ट है। वहीं लिटिल फेरी डॉक्टर भी शियावैन के पास स्पिरिचुअल बॉडी को देखकर हैरान थी, मगर बुरी तरीके से इंजर्ड होने की वजह से वो खून की उल्टियां करने लगती है, जो देखकर शियावैन का खून खौल उठता है और वो मास्टर टियान हुआ से कहता है, मास्टर मैं आपको जहमत दे रहा हूँ, प्लीज मेरी रिक्वेस्ट है कि आप इन दोनों एल्डर्स को मार डालिए। जिस पर मास्टर टियान हुआ कहते हैं, लड़के तुम फिक्र मत करो, बस मुझे दस मिनट का टाइम दे दो, मैं इन दोनों एल्डर्स को निपटा कर आता हूँ। ये देखकर तो सीनियर एल्डर तुरंत अपनी डाव की शील्ड बनाने लगता है, लेकिन मास्टर टियान हुओ तेजी से उस सीनियर एल्डर के पीछे आ जाते हैं और उस पर जबरदस्त अटैक कर देते हैं, जिससे सीनियर एल्डर की शील्ड टूट जाती है और वो खून की उल्टियां करते हुए दूर नीचे जा गिरता है। अब सीनियर एल्डर घबराते हुए एल्डर वैन से कहता है कि तुरंत इस लड़के को मार डालो, जिस पर elder Wan ice river valley के बहुत सारे बंदों को लेकर शियावैन पर अटैक कर देता है। तो शियावैन लिटिल फेरी डॉक्टर को पीछे करते हुए अपनी 3000 थंडर चेंज बॉडी का यूज करके अवतार बना लेता है, जहां उसका अवतार आइस रिवर वैली के बंदों से फाइट कर रहा था और खुद शियावैन एल्डर वैन से फाइट करने जाता है, जहां एल्डर वैन शियावैन पर अपनी डाउकी से आइस क्यूब बनाकर अटैक करते हैं, मगर शियावैन अपनी ग्रीन फ्लेम निकालकर एल्डर वैन के आइस क्यूब्स को डिस्ट्रॉय कर देता है। मगर शियावैन के पास हेवनली फ्लेम देखकर तो एल्डर वैन के होश उड़ गए थे कि इतनी सी एज में ही इस लड़के ने हेवनली फ्लेम को कैसे हासिल कर लिया।
तभी शियावैन एल्डर वैन पर एक पावरफुल अटैक करके उसे बुरी तरीके से इंजर्ड कर देता है। अब इससे एल्डर वैन गुस्सा होकर अपने सारे आइस ऑरे को अनलीज करके एक पावरफुल पंच बना लेता है। और अब दोस्तों आगे क्या होने वाला है ये तो आपको नेक्स्ट पार्ट में ही पता चलेगा, क्योंकि ये एपिसोड तो यहीं पर एंड हो जाता है। वीडियो पसंद आई हो तो लाइक और कमेंट जरूर करिएगा।